आखें भी होती हैं दिल की जुबा दोस्तों आजकल व्यूट्यूब में गाने आपको गाकरी सुनाने पड़ते हैं क्योंकि एक गाने पर चार-चार कॉपिरेट आ जाते हैं और गाना सुनके आपको समझ में आही गया होगा कि आज का टॉपिक क्या रहने वाला है आपकी मधोश आखें आपके कोमल नहें दोस्तों इससे पहले लेट हो जाएं लोग आपको बुलाने लगें ये चश्मिश, ये बटन, ये लाल्टेन, ये चोखे यानि चारागों वाले, ऐसे विश भरे शब्दों की आप पर बोचार होने लगें और आप बहुत डिप्रेस्ट फील करें इसलिए वीडियो पूरा देखिएगा क्योंकि ये है आपकी आए केर के उपर दोस्तों होडी नहीं सकता कि वीडियो आप पूरा देखें और आपको वीडियो अच्छा ना लगे अगर ऐसा हुआ तो मैं सज बता रहा हूं मैं सब छोड़ चाड़ के रिशी के चला जाऊँगा इसलिए पहले ही वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे यदि अब तक नहीं किया है और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलना तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों हमारी आखें जो होती है वो बहुत ही important हिस्सा होती है हमारे शरीर का या फिर पूरे हमारे अस्तित्यु का क्योंकि हम हमारी आखों से ही पूरी दुनिया को परसीव करते हैं अगर आख नहीं तो कुछ नहीं आखों को healthy स्वस्त रखना बहुत ही जरूरी है यदि आपके आखें स्वस्त रहेंगी तो लोग भी आपसे कहेंगे कि blue eyes, hypnotize तेरी कर दी है मैंनू तो दोस्तों आखों को healthy और स्वस्त आप अपने बुढ़ा पे तक कैसे रख सकते हैं वो ही हम इस वीडियो में जानेंगे सबसे पहले आखों की science को समझते हैं देखे हमारा जो शरीर है physical body वो 5 तक्तों से बनी है धर्ती अगनी जल वायू आकाश, धर्ती यानी earth element, अगनी यानी fire element, जल यानी water element, वायू यानी air element and आकाश यानी ether element यानी शरीर के अंदर जो खालीपन है एक वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हमारे शरीर में 3 दोश होते हैं, 3 दोश जिसको कहा जाता है या फिर शरीर की प्रकरती होती है, वात, पित और कफ अब देखिए आपके शरीर में जो 5 elements जो मैंने बताये, इनके permutation combination से वात, पित, कफ form होते हैं शरीर में तो basically आखों की रोशनी जो हमें मिलती है, वो मिलती है fire element से fire element अगनी तत्व, तो अगनी and रोशनी, आप इसको similarity देख सकते हैं और वैसे ही जो दोश है, पित जब हमारा शरीर में imbalance होने लगता है, तो आपके आखों से रोशनी भी थोड़ी थोड़ी गायब होने लगती है समय के साथ में तो basically root cause को देखे हैं, तो fire element जब उपर नीचे होगा तो आपके शरीर का पित खराब होगा, पित विक्रित होगा और उसके कारण आपकी आखों में problem होनी शुरू हो जाएंगी तो दोस्तों, आयरुवेद जो है, वो बात करता है root cause पे, तो हम उस root cause को ही आज देखेंगे आईए बात करते हैं पहली टेकनीक के बारे में, जिससे आप अपनी आखों को सुस्तर रख सकते हैं पहली जो टेकनीक है वो है sunbathing, सूरे, यानि जो ब्रहमांड को रोशनी देता है, वो ही आपकी आखों को भी सुस्तर रखेगा तो रोजाना आप सुबह या शाम को, यानि during sunrise और during sunset आप सूरज के सामने खड़े हो जाएं और 10 counts तक सूरज को देखें दोस्तों मगर इसमें बहुत ध्यान रखने वाली दो बाते हैं, पहली जो है, you have to do it barefoot and second thing, you have to do it during sunrise और during the sunset only देखें दिन के समय जब सूरे में जो रोशनी होती है, सूरज की जो किरेने होती है, उनमें UV rays, ultraviolet rays की मात्रा जादा होती है जिससे आपकी आँखों को problems हो सकती है, तो you have to do it either during the sunrise और during the sunset, आप 10 counts तक लगातार सूरज को देखें और रोजाना थोड़ा थोड़ा इसका समय बढ़ाएं, अब बात करते हैं technique number two की, जो कि है त्राटक त्राटक यानि एक तक किसी एक बिंदू को देखना, देखें इस technique में भी तीन methods हैं करने के पहला जो method है, वो है normal त्राटक, यानि सीधे सुखासन में बैठके, अपने right अंगुठे को अपने दोनों eyebrows के सामने ले आना और उसको एक तक देखे जाना, maximum capacity तक, जब तक आपकी आँखों से पानी ही पानी ना बहने लगे दोस्तों ये technique बहुत ही अच्छी technique है और बहुत अच्छी आँखों की exercise है, दोस्तों ये जब आप technique करेंगे तो हो सकता है, लोग आपको बहुत emotional व्यक्ति समझें कि ये व्यक्ति बहुत ही कोमल कभी हिर्दय का इंसान है, ये तो थी method number one त्राटक का, दूसरा method क्या है, same process क को करना है, एक टक आपको देखना है, बिना पलक जपकाए, लेकिन इस बार आपको अंधेरे कमरे में मुम्बत्ति की रोशनी को देखना है, ये process भी बहुत ही अच्छा process है, लेकिन जब आप ये process करें, तो अपने आस प्रडोस घरवालों को बता दीजेगा कि आप ऐसा को फुल मून के दिन, जिस दिन चांद की रोशनी सबसे ज़ादा हो, उस दिन same process चांद के साथ करना, मतलब चांद को एक टक देखना, देखिए इससे आपकी चांद की जो शीतलता होती है, वो आपके आँखों को मिलेगी और बहुत अच्छा relaxation मिलेगा, और आपके इसका मन पर भी प्रभाव पड़ेगा, stress reduction होगा, और आपके जीव में बहुत सारी खुशाली आएगी, दोस्तों ये हमने बात की, तीन methods की जिन से आप त्राटक कर सकते हैं, अब बात करते हैं हम एक और, technique number 3 की, technique number 3 जो है, वो है रात को सोने से पहले, अपनी नाक में, एक एक ड्र देखें, अनु तेल is a herbal oil, which contains herbs like, जीवन्ती, देवदारू, त्वक, उशीरा, मदुका, मुष्टा, and 16 other herbs, दोस्तों इसका जो वर्नन है, वो चरक समिता में भी है, और अश्टांग हिरदयम में भी अच्छे से है, इस से आपकी आँखों की रोश्टी तो बढ़ती ही है, सा बहुत अच्छी चीज है, और रामबान चीज है, उसके लावा प्री मिच्वर ग्रेंग ऑफ हेर, जिनको होता है, यानि जल्दी बाल सफे दोने लगते हैं, उनको भी अनु तेल का इस्तमाल करना चाहिए, प्रोसेस बहुत ही सिंपल है, रात को सूने से पहले, दोनों दालना है, और उसे इनहेल करना है, नाक में डालेंगे आखों की रोशनी अपने आप बढ़ जाएगी, तो नाक में डालना है, आख में नहीं, इतना करने के बाद में, यदि आपके पास में समय बच जाए, तो अपने नजदी की पंच कर्मा सेंटर या आयरुविदा उनको साल में, एक या दो साल में एक बार ऐसा जरूर कराना चाहिए, या जिनको थोड़ी भी प्रॉब्लम हो रही है आखों में, उनको फटा-फट जाके ये ट्रीटमेंट जरूर से लेने चाहिए, पहला जो आयरुवेदिक ट्रीटमेंट है, वो है नेत्र तरपडम, इस उनको डॉक्टर से पूछ के ही करवाना है, और किसी भी प्रकार का आये इंफेक्शन है, तो उन लोगों के लिए भी ये रिकमेंडिड नहीं है, बाकी कोई भी नेत्र तरपडम करवा सकता है दूसरा जो आयरुवेदिक ट्रीटमेंट है, वो है नस्यम, नस्यम एक पंच कर्मा थेरेपी है, इसमें होता ये है, आपकी नाक में अलग-अलग हर्बल ओइल्स, जूसिज और आयरुवेदिक पाउडर डाले जाते हैं, नाक में, जी हाँ नाक में मैंने भी किसी के बहकावे में आके ये ट्रीटमेंट करवाया था, तो शुरुवात में मुझे बड़ा अजीब सा लगा, लेकिन बाद में बहुत ही अच्छा हैसास हुआ, एहसास ऐसा के शब्दों में बया नहीं हो सकता दोस्तों, नस्यम के और भी बहुत सारे बेनेफिट्स हैं, जैसे कि ये हमारी हेर ग्रोथ को बढ़ाता है, हमारी स्किन जो प्रॉब्लम्स होती है, उनको ठीक करने में मदद करता है, आपकी स्किन ग्लो करती है, आँखे तो अच्छी होती है ही देखे, नस्यम में होता ये है कि आपको नेजल कैवेटी से जो मेडिकेशन दिया जाता है, वो आपके ब्रेन के उस इससे को इफेक्ट करता है, जहां से आपका विजन रेगुलेट होता है अब मैं आपको बताता हूँ, तीसरा आयुरुवेदिक ट्रीटमेंट जो आपको जरूर सिलेना चाहिए, वो है पाद अभ्यंगा, यानि पैरों की मालिश पैरों को जब हम मालिश करते हैं एक स्पेसिफिक तरीके से, जो ट्रेंड लोग होते हैं, उससे आपके तीनो जो दोष हैं, वात, पित, कफ, वो बैलनस होते हैं तो शरीर में चाह कोई भी रोग हो, जब ये तीनो दोश बैलन्स होने लगते हैं, तो सारे रोग जो हैं, वो हमारे शरीर को टाटा बाय बाय कर देते हैं दोस्तो पाद अभियंगा तो आप खुद भी सीखे, अपने आप भी कर सकते हैं, हफते में दो-तीन बार इससे आपको नींद भी बहुत अच्छी आएगी, आपका पूरा जो सिस्टम है, वो बहुत अच्छे फंक्शन करेगा तो यहां हमने बात की कुछ आईरुवेदिक टेकनीक्स जो हम घर पे कर सकते हैं और कुछ हम जो आईरुवेदा सेंटर में जाकर कभी भी हमको समय मिले तो करवा सकते हैं आँखों की अच्छी रोशनी के लिए अब हम बात करते हैं कौन सा फूड जादा खाएं या क्या क्या चीजें लाइफ में अवाइड करें और कौन-कौन सी हर्ब्स हम घर पर ही लेकर आँखों को हमारे हेल्दी बना सकते हैं सबसे पहले बात करते हैं food to have regularly सबसे पहले हम बात करते हैं fruits की जिनसे आपके आखों की रोशनी तेज होगी सबसे पहला जो fruit है वह apple, grapes, orange और आवला हाला कि आवला fruit नहीं है लेकिन आप जहां पर भी सबजी लेने जाएंगे फल लेने जाएंगे वहां पर आपको आवला easily available है तो यह तो बात रही fruits की अब बात करते हैं हम vegetables की कौन से vegetable खाने से आपकी आखों को रोशनी मिलती है carrot, spinach, cucumber, beetroot इनको खाने से आपकी आखों के रोशनी तेज होगी आई अब हम बात करते हैं what to avoid क्या-क्या हमें avoid करना चाहिए to have a good vision सबसे पहले जो हमें avoid करना चाहिए वह रात को लेट को लेट तक खाना खाना क्योंकि जब हम रात को लेट खाना खाते हैं तो उससे हमारे शरीर की अगनी बिगड जाती है हमने शुरुआत में बात की दिना अगनी तेज होनी चाहिए आखों को मजबूत बनाने के लिए दूसरा चीज है वह कार्बोनेटी ड्रिंक पेपसी कोला इनको पीने से भी हमारे अगनी विकृत होती है शरीर की तीसरी जो चीज है जिसे आपकी आँके बहुत ही जल्दी खराब हो जाएंगे वह एक्सिव और ज्याथाश्टा लेंग जो हैं और और ज़्याशा करते हैं उंका बहुत जादा बढ़ जाता है पित जब imbalance होगा तो अगनी बिगड़ जाएगी शरीर की अगेन आखों पर प्रभाव पड़ेगा और एक और चीज है जो शायद आपको पता नहीं होगी वो है या तो बहुत ही उंचे तकिये पर सोना या फिर बहुत ही नीचे तकिये पर सोना अब हम बात करते हैं दो ऐसी हर्ब्स के बारे में जो आपको regularly लेनी है जो से आपकी आँखें भी मजबूत होंगी और बाकी शरीर को भी वो मजबूत करेगी पहली जो उनमें से हर्ब है वो है त्रिफला त्रिफला तीन फलों का mixture त्रिफल कौन कौन से हैं पहला है आवला दूसरा है हरित की तीसरी है भिवित की इसको आपको सोने से पहले आदा चमच अगर आप लेंगे तो अगेन ये तीन फल जो है ये त्री दो शवात पित कफ को बैलन्स कर देगा और आँखें तो मजबूत होंगी ही बाकी पूरे शरीर से सारी बिमारिया टाटा और इसका जनली यही नाम हट जगे है तो दोस्तों गिंक को बिलोबा जो है वह बहुत ही अच्छी चीज है और जनली इसको ब्रेइन टॉनिक के रूप में इस्तमाल किया जाता है जिससे शरीर में ब्लड सर्कूलेशन पूरा बढ़ जाता है कुरिया में रिसर्च हुआ औ आप कोई किसी मेडिकल स्टोर पर इजीली मिल जाएगी गिंग गिंग गो बिलोबा तो यह आप पूरे दिन में खाने के बाद में जब भी आप खाना खाते हैं उसकी बाद में इसका एक जो है कैप्सूल टैबलेट जिस भी फॉर्म में आता है तो वह आप ले सकते हैं पा करेंगे कि तेरे मस्त मस्त दो नैन मेरे दिल का ले गए चैनल वीडियो को कर दीजे लाइक चैनल को कर दीजे सब्सक्राइब बेल आइकन को दबा दीजे और आपको भी यदि कोई अच्छे-ची बाते पता है तो नीचे कमेंट में लिखिए ना डर किस बात का है फ्रीडम मस्त रहें, स्वस्त रहें, मस्त रहें, जैहिर्व